Hello everyone, welcome to the Throttle Customs. तो आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं Acrolt M800 nox bicycle को। यहाँ पर आप देख सकते हैं cycle की unboxing की जा रही है और इस वीडियो में हम cycle की स्पेसिफिकेशंस, उसके की फीचर्स, cycle में जो एसेसरीज़ मिलती हैं और cycle के जो इफ़ेक्टिव प्राइस है उसके बारे में सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। तो बने रहिए इस वीडियो के एंड तक। चलिए तो स्टार्ट करते हैं cycle की स्पेसिफिकेशन से। सबसे पहले बात करते हैं cycle के साइज़ से। तो यहाँ पर आपको साइज cycle के साइज़ में 27.5 इंचेस का साइज़ देखने को मिल जाएगा। वहीं इस cycle का जो फ्रेम है वो 18 इंचेस का फ्रेम आता है। अब बात करते हैं फ्रेम के मटेरियल की। तो यहाँ पर अलॉय मटेरियल आपको एल्यूमिनियम अलॉय मिल जाता है जिसका कोड 6061 है। और यहाँ पर आपको cycle में इंटरनल केबलिंग भी देखने को मिल जाती है जो कि काफ़ी अच्छी रहती है और थोड़ा बजट रेंज cycles में आपको इंटरनल केबलिंग देखने को मिल ही जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं cycle के फॉर्क के बारे में। पर आपको प्रीलोड लॉकआउट सस्पेंशन देखने को मिल जाते हैं जो कि 100 mm के ट्रैवल के साथ आते हैं। बेसिकली बात करें तो सस्पेंशंस की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। मैंने cycle को राइड किया है, काफ़ी बार राइड किया है। और यहाँ पर आपको सस्पेंशंस जो बोलूँ मैं तो आपको एक मोटर बाइक की तरह सस्पेंशन यहाँ पर इस cycle में देखने को मिल जाते हैं। तो मैं सस्पेंशंस को 10 आउट ऑफ 10 रेट करूँगा, जो कि सस्पेंशन बहुत अच्छे हैं। इसके बाद हम बात करते हैं cycle के शिफ्टर्स या फिर cycle के गियर्स की। तो यहाँ पर आपको 24 स्पीड Shimano का गियर सेट देखने को मिल जाता है और Shimano का जो गियर गियर सेट आपको मिलता है वो मिलता है अल्टस। ओके, तो यहाँ पर आपको Shimano altus देखने को मिल जाता है जो कि बहुत अच्छा एक गियरिंग सिस्टम है। गियरिंग में भी कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। और यहाँ पर आपको थ्री इंटू एट स्पीड्स देखने को मिल जाती हैं, यानी आपको जो आपका पैडल रहता है वहाँ पर आपको तीन गियर देखने को मिल जाएंगे। और जो आपका रेयर स्प्रॉकेट रहता है, जो टायर में रहता है, रेयर टायर में, वहाँ पर आपको एट गियर्स देखने को मिल जाएंगे। तो ये एक्चुअली 24 रिजल्ट करता है। तो यहाँ पर 24 स्पीड गियर्स आपको देखने को मिल जाते हैं। बहुत अच्छा गियरिंग सिस्टम अल्टस जो है वो Shimano का रहता है और सारे ओरिजिनल यहाँ पर पार्ट्स यूज़ किए जाते हैं। चलिए तो अब बात कर लेते हैं यहाँ पे स्टेम की, जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं ओपन की जा रही है। और जो इसमें यहाँ पर आपको बोल्ट देखने को मिल जाते हैं, ये एंटी रस्ट बोल्ट होते हैं। यहाँ पर आपको इन बोल्ट में जंग देखने को नहीं मिलेगी, कोरोजन यहाँ पर बोल्ट्स में नहीं हो सकता है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है। और बेसिकली cycle में जो भी बोल्ट्स या फिर नट्स यूज़ किए गए हैं वो एंटी रस्ट ही हैं। तो इस cycle में आपको ये जंग वाली प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी।
इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर जो हम cycle के टायर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर आपको कैंडा का 2.10 इंचेस का साइज टायर देखने को मिल जाता है। और ये टायर जो रहता है इसमें ट्यूब रहता है, तो यहाँ पर आपको ट्यूबलेस टायर देखने को नहीं मिलते हैं, जो कि मैं बोलूँगा एक थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है साइकिलिंग के साथ में कि आपको यहाँ पर ट्यूबलेस टायर्स देखने को नहीं मिलते हैं। आगे बात करते हैं हम यहाँ पर चेन की, तो cycle में यहाँ पर के एम सी की जेड एट चेन यूज़ की गई है, जो कि काफ़ी अच्छी चेन कहलाती है और ये वर्किंग भी काफ़ी अच्छी देती है। और अगर हम बात करें यहाँ के cycle के जो फ्रंट हैंडल बार है, तो हैंडल बार आपको सेमी मैट फिनिश में देखने को मिल जाता है और इसी के साथ हैंडल बार में आपको Acrolt की ब्रांडिंग भी देखने को मिल जाती है। और अगर आगे हम बात करें जो स्टिकर्स आप देख रहे हैं, ये स्टिकर्स जो हैं cycle में ये स्टिकर्स पेंटेड हैं, यानी कि ये स्टिकर्स अलग से नहीं लगाए गए, ये cycle के पेंट में ही इंक्लूडेड हैं, तो इनके निकलने या फिर वॉश आउट होने की भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहती और बहुत अच्छी क्वालिटी का पेंट यहाँ पर Acrolt cycle में यूज़ किया गया है। तो ये पेंट, अगर मैं ग्राफिक्स और पेंट की, पेंट वर्क की बात करूँ cycle में, तो ये काफ़ी अच्छा यहाँ पर पेंट वर्क और ग्राफिक्स करे गए हैं। अगर हम बात करें इसमें पैडल्स की, तो यहाँ पर आपको हाफ अलॉय पैडल्स देखने को मिल जाते हैं और पैडल्स की क्वालिटी भी मेरे हिसाब से मुझे बहुत अच्छी लगी, क्योंकि पैडल्स में अगर थोड़ा सा भी डिफ्लेक्शन हो तो आपको cycle चलाने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, बट मुझे ऐसा कुछ देखने को यहाँ पर नहीं मिला। तो पैडल्स की क्वालिटी भी cycle में काफ़ी अच्छी यहाँ पर दी गई थी। अब हम कुछ स्पेशल फीचर की बात कर लेते हैं cycle में। तो यहाँ पर आप जो cycle की सीट पोस्ट देख सकते हैं, तो यहाँ पर आपको एलन की ओपन एंड क्लोज मैकेनिज्म देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर आपको क्विक रिलीज मैकेनिज्म भी दिया गया है। तो जो नॉर्मली cycles में सीट का जो कसने का या फिर बंद करने का, ढीला करने का जो मैकेनिज्म आता था, वो एलन की मैकेनिज्म नहीं आता था। तो यहाँ पर आपको एलन की मैकेनिज्म दिया गया है और जो पूरी सीट पोस्ट है वो अलॉय मटेरियल की सीट पोस्ट दी गई है। तो यहाँ पर आपको सीट पोस्ट की इस पोर्शन में जंग लगने का कोई भी चांसेस नहीं रहता। आगे बात करते हैं हम cycle में जो फ्लाई व्हील यूज़ किया गया है। फ्लाई व्हील यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कैसेट। तो ये एक बहुत अच्छी बात है और ये एक बहुत बेनिफिट वाली चीज़ होती है। अगर किसी भी cycle में कैसेट यूज़ किया गया उसको चलाना काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाता है और बहुत ही कम एफर्ट्स लगते हैं cycle चलाने के लिए। और आप यहाँ पर फ्रंट टायर की असेंबली देख सकते हैं। यहाँ पर आपको फ्रंट टायर में क्विक रिलीज़ देखने को मिल जाएगा। तो ये बहुत अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको फ्रंट टायर में क्विक रिलीज़ दिया गया है। और अगर हम बात करें रेयर साइड में, तो यहाँ पर क्विक रिलीज़ नहीं दिया गया है। चाहते अगर Acrolt कंपनी तो यहाँ पर क्विक रिलीज़ दे सकती थी, but due to some reason उनके सेफ्टी प्रिकॉशंस ये देखते हैं कि cycle का रेयर व्हील जो है वो स्टेबल रहना चाहिए, तो उस हिसाब से वो रेयर व्हील में जो क्विक रिलीज़ वो नहीं देते हैं।
इसके बाद हम बात करते हैं cycle के जो डिस्क ब्रेक सिस्टम है। जो डिस्क ब्रेक्स हैं cycle में वो भी काफ़ी अच्छे हैं, अच्छे कंपनी के यूज़ किए गए हैं। और अगर हम बात करें डिस्क ब्रेक्स की तो यहाँ पर ब्रेक्स जो हैं वो रेप्यूट थ्री वन ज़ीरो यूज़ किए गए हैं और जो भी डिस्क ब्रेक का मटेरियल है वो सारा का सारा एल्यूमिनियम अलॉय मटेरियल ही यूज़ किया गया है। यहाँ पर जो cycle का हैंडल बार है वो आपको 680 mm का देखने को मिल जाता है। आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं cycles में जो हब्स यूज़ किए गए हैं। यहाँ पर आपको अलॉय हब्स देखने को मिल जाते हैं और वही हब्स फ्रंट में देखने को मिल जाते हैं और वही रेयर में देखने को मिल जाते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं जो गियरिंग सिस्टम है cycle का, इसको एडजस्ट किया जा रहा है। cycle के गियर्स को चेंज करके उनको ट्यून किया जा रहा है और देखा जा रहा है कि कहीं से किसी भी गियर में अप या डाउन करते टाइम आवाज़ तो नहीं आती है। तो आप ये आवाज़ सुन सकते हैं।
नहीं साढ़े आठ बजे तक खुला रहता है शोरूम कितने तक खुला रहता है?
और अगर हम बात करें टायर्स के जो रिम रहते हैं तो यहाँ पर आपको double wall alloy light weight rim देखने को मिल जाता है। अब हम बात करते हैं cycle की प्राइसिंग के बारे में। तो यहाँ पर Acrolt M eight hundred N O X आपको जो मार्केट प्राइस है वो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड जो है हमने वेबसाइट पे देखा था, बट एक्चुअल मार्केट में, ऑफलाइन मार्केट में ये cycle हमको twenty thousand and five hundred rupees की पड़ी है इफ़ेक्टिवली। और इसमें इन्होंने हमको जो भी एसेसरीज़ रहती हैं वो सारी एसेसरीज़ हमको यहाँ पर दी थी। तो अब हम बात करते हैं cycle की एसेसरीज़ के बारे में। तो सबसे पहले यहाँ पर हमको cycle में एक लॉक दिया गया था और लॉक जो है वो काफ़ी अच्छी क्वालिटी का था। इसके बाद जो है फ्रंट हमको यहाँ पर मड गार्ड दिया गया था cycle में। और मैं ये बोलूँगा कि ये जो फ्रंट मड गार्ड है ये cycle में जब आप बाद में कभी ऑफ रोडिंग पे चलाते हैं या फिर कहीं पे भी ब्रेकर्स या फिर थोड़ा सा भी ऑफ रोडिंग टाइप का ट्रैक हो तो वहाँ पर चलाते हैं, तो ये जो मड गार्ड्स हैं ये cycle में आवाज़ करते हैं। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि ये मड गार्ड आप यूज़ ना करें अगर आप ऑफ रोडिंग करने जाते हैं तो। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये फ्रंट मड गार्ड लग चुका है और ये जो है रेयर मड गार्ड यहाँ पर लगने जा रहा है। और अब बात करते हैं cycle में हमको मड गार्ड के अलावा यहाँ पर जो है बॉटल्स भी दी गई थी। देखिए आप बॉटल्स देख सकते हैं, बॉटल की क्वालिटी भी मैं बोलूँगा कि ठीक ठाक क्वालिटी थी, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी की बॉटल्स नहीं थी। मैं बोलूँगा कि आप प्रेफर कीजिए, आप खुद की ही बॉटल यूज़ कीजिए जो कि या तो स्टील की हो या तो फिर बी पी ए फ्री प्लास्टिक की हो, क्योंकि नॉर्मली ये बॉटल्स रहती हैं इनके अंदर से प्लास्टिक की स्मेल आने लगती है कुछ टाइम वो आप इसमें वाटर रखेंगे तो।
यहाँ पर आप देख सकते हैं रेयर जो मडगार्ड है उसको इंस्टॉल किया जा रहा है cycle में और बॉटल और बॉटल के केज होल्डर भी यहाँ पर हमको दिया गया था। इसके बाद हम बात करते हैं रिफ्लेक्टर्स की। तो यहाँ पर हमको front and bad back reflectors दिए गए थे। इसी के साथ जो टायर में आप यहाँ पर देख सकते हैं येलो कलर का रिफ्लेक्टर यूज़ यूज़ किया गया है। ये रिफ्लेक्टर भी हमको हर टायर में दो रिफ्लेक्टर यानी टोटल चार रिफ्लेक्टर्स दिए गए थे। इसी के साथ हमको एक रिंग दी गई थी जो bicycle रिंग होती है, तो ये भी हमको अच्छी क्वालिटी की रिंग दी गई थी। और इसके अलावा जो सीट कवर है ये हमको एक्स्ट्रा लेना पड़ा था इस cycle में। ओवरऑल अब अगर मैं एक्सपीरियंस की बात करूँ तो cycle का एक्सपीरियंस मुझे काफ़ी अच्छा लगा और ट्वेंटी वन थाउज़ेंड की रेंज में अगर मैं ये cycle बोलूँ, हमको इफेक्टिवली ट्वेंटी वन थाउज़ेंड तक पहुँच गई सीट कवर यूज़ डलवाते हुए, और भी थोड़ी बहुत चीज़ें हमने इसमें एक्सेसरीज़ यूज़ करी ली। तो अगर ट्वेंटी वन थाउज़ेंड की रेंज में ये बात करूँ कि तो ये cycle काफ़ी अच्छी cycle है और बहुत अच्छी हमको इसकी आफ्टर जो हमने इसको चला के देखा काफ़ी टाइम बाद डिलीवरी लेने के बाद, तो बहुत अच्छी सर्विस लगी, काफ़ी इजी है, काफ़ी स्मूथ है ये cycle. और ओवरऑल एक्सपीरियंस इस cycle का हम अगर वन से टेन तक रेट करें तो मैं इस cycle का ओवरऑल एक्सपीरियंस आपको 8.5 तक मैं ये दे दूंगा। और ये cycle हमने ये जो स्टोर है cycle स्टूडियो करके, जो कि भोपाल के ओल्ड भोपाल रेलवे स्टेशन से काफ़ी पास में है, इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पर पड़ता है, यहाँ से हमने ये cycle ली थी। तो ये था Acrolt M800 NOX का review. Thank you for watching our channel.